Hello viewers, welcome to my channel. In this video, I am going to solve chapter 11, exercise 11.3, question number 8. यह थोड़ा सा confused question है, इसे बस समझने की जरूँते, मैं आपको explain कर देती हूँ अच्छे से. उसके पहले भी बताना चाहूँँगी, कि यह chapter जो है, वो area, volume और perimeter से related questions हैं. और इन सब का basic concept, formulas के लिए अलग से video बना हुआ है. उसके इक बाच्छे रूँच है, जिसे की आपका सारा concept clear हो जाएगा. ओके, now let's start the lateral surface area of hollow cylinder. hollow cylinder, यानि की उनका both side जो है, वो open है, है ना? यह दोनु side open है, यह बंद नहीं है, ऐसे ही है, यह hollow cylinder packed नहीं है. यह hollow cylinder है, इनका area जो बताया जा रहा है, वो 4,012, 224 cm2 है, इनके lateral surface area की बात हो रहे है, यह curved surface area. यह इस तरीका से बना होगा, और इनका जो curved surface area है, वो 4,224 cm2 है. यह एक pipe है, basically कर लो तो एक pipe है, उसे मैं ऐसे बोड़ दू, तो भी काम चलेगा, यह हो गया, एक pipe है, hollow pipe है. इसका यह भी open है, और यह भी open है, फिर उसकी मादूर है, it is cut along its height and formed a rectangular shape. इसके height से क्या करना है, कि cut कर देना है, चुकि round round है कि इसे एक जगह से cut कर दो, तो तो ऐसा बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा, है ना, rectangular shape ले लेंगे, यह मतलब यहां से cut करेंगे, तो यह बला part तो यही रह जाएगा, वाकी यह बाकी के जो यह वो यह से open हो जाएगे, तो यह rectangular sheet बन जाएगा, और breadth, यह इसकी जो breadth है, वो 33 cm है, अब यहाँ पर एक चीज ध्यान देने वाली बात है, इसे अगर यह कोई round चीज है, अगर मैं suppose that एक लेंग करके समझाने की कोशिस करती हूँ, suppose that एक फेज मैं करती है, और यह मैंने इसे hollow cylinder का रूप दे दिया, इसे मैंने hollow cylinder का, भई थोड़ा सा, थोड़े perfect तो नहीं आएगे, बट मैंने इसे hollow cylinder का रूप दे दिया, यह hollow cylinder बन गया, अब हम क्या करेंगे, इसे यह height है, यह हमारा height है, इसे height से क्या करेंगे, वर्टिकल कट कर देंगे, जब कट कर देंगे, तो देखो यह ऐसा बन जाएगा, चलो ऐसे लेती है, यह रांग, चलो, अब यह perfect बने हैंना, और यह है हमारा hollow cylinder, और इसे अगर ऐसे कट करेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, यह height जो है, आप देखना, यह breath बन जाएगा, ध्यान से बिखना, यह देखो, ऐसे खुला, तो यह length बन गई, इनकी जो cop surface एरिया थी, वो length बन गया, और height जो था वो breath हो गया, तो कि यह चीद समझाने की कोशिस कर रही थी मैं, तो यह breath हो गया, इस कहने का मतलब है, कि इस cylinder का height है, वो भी कितना होगा 33 cm, जो कि इस rectangular seat का है, 33 cm, कुछ relation है, इसलिए मैं इसे बार बार explain कर रही है, find the perimeter of rectangular seat, उस rectangular sheet का हमें perimeter find करनी है, तो find करेंगे, सबसे पहले तो जालते हैं, कि इसका cop surface area क्या होता है, तो cop surface area of hollow cylinder, hollow cylinder, hollow cylinder, equal to 2 pi r h, इनकी value क्या given है, value given है, 4224 cm2 यहां पर देने के लिए होते नहींगे, इनका formula क्या होता है, 2 into 22 upon the 7 and multiply r, तो हमें आरे पास नहीं है, but height, अभी मैं explain की हूँ, हाना, which is 33, आप यहां पर note भी कर दे सकते हो, कि height of, height of cylinder equal to breadth of rectangular seat, which is 33 cm, meter, अगर यह इतना है, और यह पूरा area है, तो इसका मतलब यह पूरा आपका क्या हो गया हमारा, length का part हो गया, हाना, अगर यह ऐसा है, तो यह पूरा part हो गया, यानि length की value होगी, होगी न, तो इसके लिए हम सबसे पहले arc को find करेंगे, हाना, समझ में आ रहा है, कहने का मतलब है, कि height तो यह आ गया, और अगर इसे लाप तो हम fold कर के बनाए, या इसे हम curved, मतलब की plane बना दे, यानि वही seat है, वही seat है, जो कि इस form में बने है, यानि कि इसका length multiple breath, अगर rectangular seat होता, तो length multiple breath होता, यानि कि कहने का मतलब है, कि total यह length की value 2, 5, r हुए, हुए न, हमें length ही find करनी है, तो जब तक, हम plane तब तक नहीं find कर शकते हैं, जब तक कि हमारे पास radius नहीं होगा, तो इसके लिए हम सबसे पहले radius को find करें, ओके, यह आ गया आपका, उसके बाद, यहाँ पे, यह सारे जो part है, इसे मैं इधर shift कर दूँगी, है न, यह तो reciprocal करके, यानि 4, 2, 2, 4, multiple में यह divide में है, तो यह आ जाएंगे 7 में, यह सारे part आपका numerator में है, यानि कि तो आ जाएंगे denominator में, 22, multiple में, 33, equal to me, r, ok, सारा हो रहा है radius को find करने का ताम जान, ok, 2 से यह cancel होंगे, त्रकूजा 1, 1 and 4, फिर यह 96 से cancel हो जाएंगे, और यह 3, 11 जा, and 3, 3 जा, 3, 2 जा, ok, इन सब को multiple करोगे, तब आ जाएगा आपका 200, 224 अपन में 11, यह आ गए radius, ok, हमें length point करना है, तो length equal to क्या हो जाएगा, अभी मैंने बताया ना, कि length की value यह होगी, तो length of rectangular seat equal to 2 pi r, है ना, 2 pi जारी होंगे, ok, और already हमारे पास 2, जब बेनीचे करूँ, 2 multiple, 22 upon me, 7 multiple, यह आ गए, आर की value इधर है, 224 upon me, 11, अब 11 से 2 जा, and यह cancel हो जाएंगे, 7 treza, and 7 treza, इन सब को जब multiple करोगे, तो आ जाएंगे 120, अब हमारे पास length भी है, और length भी है, मैं इस figure को rub कर देती हूँ, जिससे की हमारा solution के लिए place देनी जाए, ok, perimeter find करनी है, perimeter of rectangular seat equal to 2 into L plus में B, length भी है मारे पास, और ब्रिंतो अलेडी given है, 2 into 128 plus में 33, इन दोनों को plus करोगे, तो 161 आएंगे, और जब इन दोनों को multiple कर दोगे, तो 322 centimeter आएंगे, centimeter में है, that's why answer भी हमारा centimeter में होगा, अगर meter में होता, तो answer हमारा meter में हम लिखते, तो इस तरीका से हम find किये, किस तरीका से सबसे पहले हमें समझना होता है कि semi figure को कैसे open किया, तो वो रेट्टेंगल पॉम में आगे, I hope solution समझ में आगे आओगा, प्लेज चैनल को subscribe करने, बेल आइकोन को दबादे, like रोशेयर करना होता है,